partial completeness constant अब ये बिल्कूल सी तर सेम अज़े जैसा कि आपके पास total completeness constant ये क्या कहता है it says that all the instances of a super type can exist without being member of any subtype वो ये चीज़ कर रहा है कि जो आपके पास super type की entity है वो उसके अंदर जो बलब instances दी हुई है वो किसी और subtype के साथ relationship बनाए बहर भी exist कर सकती है बलब super type की entity के लिए ये जीज़ लाजमी नहीं है कि इसके instances ने नीचे given subtype के साथ अपना relationship बनाना है ठीक हो गया ये जीज़ कहते है partial completeness constant partial means कि वो relationship बना भी सकता है और नहीं भी बना सकता मतलब मेरा कहने कही है basically कि यहां पे वेकल की entity है अब वेकल की entity में क्या होगा basically है engine displacement है vehicle name है अभी पहला टेबल है इसके नीचे दो टेबल की वने कार का और ट्रक का तो अब हम हमारे बाद ये example है जिसमें हम लोगों ने वो motorcycle वाल example ली थी और जिसमें हम लोगों ने वो specialization का रहे थे originalization का रहे थे तो आपके पास vehicle की entity ये कों से entity ये actually थी motorcycle वाली entity जिसके पास अपने unique attribute नहीं थे तो वो खतम हो गई थी इसलिए motorcycle होगा तो यहां पर इससे vehicle ideas कि आईगी price है engine displacement है का वेकल का नाम आजाएगा make model अब उसके जो बाकी attributes है और लब उसको हमें कार और ट्रक के साथ लिंक करने की ज़रूरत तो नहीं है न हम जस्ट वेकल वाले टेबल मुसके attribute store करेंगे और बाकियों के साथ को हम link नहीं करेंगे ठीक हो क्या partial completeness constraint यह चीज़ होती है it says that all the instances of supertype can exist without being member of any subtype मतलब यह असान इलफाद में कि supertype entity के लिए यह चीज़ लाजमी नहीं है कि वो किसी subtype के साथ अपना relationship बनाए an entity instance of supertype may or may not belong to any subtype मतलब यह कि वेकल की यह जो entity है इसकी instances के लिए यह चीज़ है कि यह may or may not relationship बना सकता है मतलब an vehicle supertype may or may not belong to any subtype which is car और a truck it is represented by a single line originating from a supertype अब इस case में लेकिए हमने यहाँ single line लगाई है वेकल का कार और यह जो बीज में सरकल है यह किस चीज़ को represent कर रहा है यह ER diagram के अंदर हमेशे जाद रखेंगे आप लोग यह relationship को show करता है और यह single line show कर रही है यहां पे कि यह partial relationship है जब कि प्रिवेस slide में कि हम देखें यहां पे तो यहां पर relationship के साथ patient से जो relationship generate हो रहा है outpatient और resident की तरह वो double line है तो यह relationship किसी को nominate कर रहा है पहला concept किया था total completeness constant इस concept पर रहाइस करने फिर उसको हम आगी लेकर मज़ी पढ़ते है total completeness constant क्या जैसी कि it says that all instances of a super type must be member of some subtype वो यह कहता है कि super type entity होगी उसकी जितनी भी instances होगी उनके लिए लाजमी है कि वो किसी एक या एक से ज्यादा के साथ अतना relationship बनाएंगे लाजमी हैं के लिए must पर यहां पर word है there is a must word in this total completeness कि patient के अंदर patient के टेबल के अंदर अगर हम आपस पांच instances हैं या पांच records हैं या पांच rows हैं तो उन पांच records का हमने दीचे given किसी एक subtype के साथ at least किसी एक के साथ हमने लाजमी relationship हमने basically यहां पर बनाना है ठीक है क्योंकि patient है तो वो लाजमी बात है या तो वो outpatient होगा या वो resident patient होगा ठीक होगा इसलिए यहां पर हमने double line लगा रहा है double line total completeness को represent करता है और यहां पर आप लोगों को बीच चीज बताईती वह यह थी कि यहां पर हमारे पास क्या चीज़ है कि आप लोगों ने कर्डिनल्टी भी देखी दूसरी कर्डिनल्टी को क्यों सी थी मैंनी टू वाली किन एंटिटी के तरमयान patient और responsible physician के पास के लेट से हमारे पास पांच physician इतने हैं और दस patient है ठीक तो वो लाजमी चीज़ है कि वो जो पांच physician है उनके उनके साथ कोई ने कोई patient लाजमी engaged होगा वो किसी ने किसी patient को जरूर देख रहे हैं कि वाला patient जो है basically किसी ने किसी physician के साथ लाजमी engaged होगे अपने आपको तो ऐसा नहीं होगा कि patient free vet है और कोई doctor उसके पास है ही नहीं ठीक हो गया तो patient अगर hospital में आ गया है तो उसके लिए mandate रही है कि वो अपने relationship किसी ने किसी physician के साथ लाजमी create करेगा इसी तरीके जब जिस वगत patient आएगा अगर वो resident patient है तो उसके उसके लिए भी यहां पर यह point लाजमी होगा कि उसको bed assign किया जाएगा ठीक हो गया ऐसा possible नहीं है कि resident patient हो और वो बगयर bed के admit हुआ पड़ा हो ठीक है that's why the result one to one mandate relationship एक resident patient के लिए एक event allocate किया जाएगा तो यह था total completeness यह था partial completeness इसके अंदर आजाता है में में और में नौट यहां पर basically word है वो में और में नौट उसमें क्या था मस्ट कवर्ड था इसमें में और में नौट कवर्ड है कि हमारे पास जो लार्जर एंटिटी है जो सुपर एंटिटी है उसके लिए may be covered है कि वो उसके लिए उसके लिए चाहे तो नीचे गिवन एंटिटी के साथ रलेशन्शिप बनाए या फिर वो ना बनाए यह वो system है basically database का कि आपके पर लार्जर एंटिटी में जो records होंगे वो एक्जिस्ट कर सकते हैं without creating without relating themselves with any given sub entity कि जो नीचे सब एंटिटी के साथ relationship बनाए बगाए वो exist कर सकते हैं ठीक हो क्या अब एक और इसके अंदर variety या जाती है वो किना से आई है यह हमने दो पढ़ने रहे हैं अब यहां पर completness constraint को खताम अब अगला constraint है disjoint constraint क्या चीज़ है हम disjoint constraint के भी फिर फर्द आगे तो types हैं यह two types of the disjoint constraint constraint and overlap constraint यह दो rules है basically अब disjointness constraint क्या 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 है disjointness constraint specifies that a super type can be a member of two or more subtypes simultaneously disjointness यह कहता है कि हमारे पास इस पर टाइप है ना वो दो यह दो से ज्यादा सब टाइप के साथ relationship same time पे बना सकता है या नहीं बना सकता है इसकी तो types हैं एक है disjoint rule है और एक है overlap रूल है मालब एक super type जो है मालब एक उसकी कोई record को ले लें किसी एक instance को ले लें हम अगर कहें कि record no.3 क्या same time पे नीचे given दो सब entities के साथ अपना relationship बना सकता है या नहीं बना सकता तो यह चीज़ कराती है disjointness constraint ठीक है अब यहां पे इसको हम देखते हैं अब यहां इसी example को भी यहां पे आजाए हैं आप लोग अब disjoint rule के कहते this joint rule says that an instance of a supertype may not simultaneously be member of two or more subtype ठीक है may not simultaneously के वो दो subtypes के साथ अपना relationship नहीं बना पाएगा this joint rule में है के वो दो subtypes के साथ अपना relationship नहीं बना पाएगा this joint rule a patient can be either an outpatient patient अगर आएगा तो वो या तो आउट-patient होगा या फिर रेजिटेंट पेशेंट होगा ऐसा नहीं हो सकता कि वो सेम टाइम पे दोनों के साथ relationship नहीं बना पेशेंट नंबर एहमद जोए अगर वो जिसों के रिकार्ड्स के जाएगा पेशेंट के डेबल में ए आपर देखें यहां पेडबल लाइन भी साथ आ रही है अब यह को अब यह डिजॉइंट रूवल हुआ यहां पेशेंट ही होगा तयाप आपके पास वह जोगा उसके लिए लाजमी नहीं है कि पशेंट के मतलब किया है कि पेशंट की जू एंटिटी है उसके लिए लाजमी नहीं कि वह दो के साथ अपना रलेशनशिप बनाए लेकिन अगर बनाएगा तो किसी एक के साथ रलेशनशिप बनेगा ठीक हो गया फिर में पाता जाए जाए है और अब यहां पर यह और लाब रूल भी क्यों से है, total over lab rule है basically, वो कैसे पता चला है, यह double line आप को बता रही है कि this is our total over lab rule है basically, अब total over lab rule ही बता रहा है कि it says that an instance of our super type may simultaneously be member of two or more subtypes, कि हमारे पास जो super type होगी, ऐसा possible है कि वो एक type पे, एक से जादा entities के साथ अपना relationship हो बना रहा हो ठीक है, वो ऐसे है कि यहां पर पार्ट की example ही यह पार्ट जो होता है, गाड़ी का पार्ट हो गया या मुटसाइकल या किसी भी वहिकल का पार्ट हो गया, वो एक time पी या manufactured भी हो सकता है, कमजा रही है, ऐसा possible है हमारे पास कि a part में भी both a manufactured part and a purchased part at the same time, कि हमारे पास जो पार्ट होता है काड़ी का वो manufactured part भी हो सकता है या purchased part भी हो सकता है, same time पे, purchased होगा और purchased क्या होगा manufactured होगा, ठीक होगा तो दोनों के साथ का link बन सकता है, तो इसकी जाएं पर ऐसे गार्वरेट है ये manufactured part भी है और purchased part भी है तो इसलिए इसका link हम दोनों के साथ कर सकते हैं, इसको manufactured भी किया गया या इसको purchased भी किया गया तो same time पे हम इसको अवर लैब रोल इसलिए कहते हैं कि part का relationship दोनों के साथ मनेगा, तो बचे अभी ये meeting 40 minutes के अभी end हो जाएगी तो फिर आप लोगों दोबारा इसको reconnect करना होगा, तो यह हमारा था, यहां तक यह कुछ concept थे, ठीक हो क्या, यहां तक कोई confusion किसी को कोई question वरा किसी का, माइक सब के, open है? सर, overlap और disjoint का दोबारा समझा दे सर, overlap बज़े इसमें हमारे पास ऐसा है कि disjoint rule basically पहले simple अलफाज में तो पहले है, disjoint overlap होता क्या है, disjoint में मतलब हमारे पास यह चीज होती है, कि हम एक time पे दो चीजों का relationship नहीं बना सकते हैं, disjoint के मतलब यह है कि आप same, दो चीजों के साथ अपना relationship अगर ना बना सके न तो उसको कहते हैं disjoint, disjoint means कि आपने दो चीजों के साथ same time पे relationship नहीं बनाना, overlap में होता है कि एक चीज एक time पे एक से ज्यादा चीजों के साथ अपना relationship basically बना सकता है, ठीक है तो यह होता overlap, अब अगर हम disjoint की बात करें तो disjoint में यह है कि आप example दे की patient की, आप patient देखें same time पे, कोई एक type का होगा ना, मतलब है कोई मरीज hospital में आता है, तो वो या तो outpatient होगा या फिर resident patient होगा, ऐसा तो नहीं हो सकता है कि वो एक ही time पे वो नार्मल check-up के लिए आख रहा हो, वो admit भी साथ हो जाए, ट्रैक्ट हो नहीं साथ होगा, पहले पो डाटर चेक करेंगा, फिर उसको वोगर स्वेर कंडिशन में हो तो फिर बाद में उसको transfer किया जाएगा, इसमें ICU में transfer को किया जाएगा तो पेशन्ट या तो आउट पेशन्ट होते है, नॉर्मल check-up भला क्यों जिसे routine check-up ले जाते हैं ठीक हो क्या, या फिर पेशन्ट वो होता है जो के admit वाला होता है जिसको admit किया जाते है, ठीक हो क्या, तो हमारे पास ये चीज़ है, disjoint rule, disjoint rule says that an instance of supertype may not simultaneously be a member of two or more subtypes, कि हमारे पास जो disjoint rule हो ये कहता है कि हमारे पास जो supertype है, उसके लिए ये चीज़ लाजमी है कि वो अगर तो relationship बनाएगा, तो वो किसी एक के साथ बनेगा, एक time पे एक से ज़ादा subtypes के साथ relationship disjoint में नहीं बन सकता, point अब लगों नहीं याद रखने है simply, कि disjoint rule अगर आ जाता है, तो उसमें supertype की जो entity है, वो same type पे किसी एक के साथ उसमें relationship बनाना है, एक से ज़ादा subtypes के साथ उसका relationship नहीं बन सकता, ठीक हो गया, इसके बाद हमारे पास है overlap rule, overlap rule simple सा point है, हुझे जाद रखना है कि जो मरबास super entity होगी, वो एक time पे एक से ज़ादा sub entities के साथ अपना relationship को create कर सकता है, ठीक हो गया, clear app cheese, कोई issue यहाँ पे है, नो sir, ठीक हो गया, बाकी बच्चे किसी और को कोई समय ना है हो, कोई topic यहाँ पे को issue आ रहा हो किसी को, sir, completeness constraint का एक बार बता दें, completeness constraint में है कि हमारे पास completeness constraint को simple आपने सब यह चीज़ याद रखने है, completeness का मतलब ही है हमारे पास कि relationship का लाजमी होना, compulsory का word आजा है, compulsory, मतलब कि हमारे पास यह जो patient entity है, यहाँ पे लेकर double line आ रही है, नजरा रही double line, इसके मतलब है कि patient entity यह उसके लिए लाजमी है कि नीचे given entities के साथ अपना relationship बनाएगा, यहाँ पर इतना point है, point का है कि total completeness में होता है कि जो super type है उसके लिए लाजमी है कि वो अपना given entities के साथ relationship बनाएगा, अब यहाँ पर अगर हम D डाल देंगे, तो पिर यह बन जाए कि total disjoint constraint का मतलब क्या है, यह total disjoint completeness constraint है basically, इसके मतलब यह है कि super type जो patient entity है उसके लाजमी है कि वो relationship बनाएगा पहला point, ठीक है लाजमी relationship बनाएगा, दूसरा point यह है कि जब relationship बनाएगा तो किसी एक के साथ बनाएगा, ठीक हो गया, clear है, हमाई बस total disjoint constraint होता है, बन जाता है इसकत हम अब यहाँ पर अगर D लगा देंगे, circle में अगर D लगा तो यह क्या बन जाएगा, total disjoint constraint, इसमें यह उगा कि super entity will relationship with given subtype, पहला point यह कि given subtype के साथ लाजमी relationship बनाएगा, लाजमी, second point यहाँ भी मारे पास यह है कि अब यहाँ पर बाट है जाते है disjoint, disjoint, specify that super entity will make relationship, सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ एक subtype के साथ अपना relationship बनाएगा, कि super type entity जो है वो उसके लाजमी है कि वो given subtype के साथ अपना relationship बनाएगा, और disjoint इसमें यह चीज़ कर रहा है कि जब relationship बनेगा तो किसी एक entity के साथ relationship बनेगा, एक साथ नहीं बनेगा, अब यहां पर क्या है कि total overlap rule BC बना जा सकता है, अब total overlap की करना बात करें तो overlap में क्या होगा, कि relationship पहला point total यहां पर total word क्या कर रहा है, ili relationship लाजमी बनेगा, overlap में यह relationship बन जाएगा, तो वो क्या होगा, वो क्या चीज़ होगा, वो एक से ज़्यादा के साथ, with then one, more than one subtype के साथ relationship बनेगा, अब यहां पर यहां पर आपकास partial disjoint rule होगा, partial disjoint rule कहता है, partial disjoint rule यह कहता है हमारे पास, partial disjoint, partial disjoint constant हमारे पास यह चीज़ कहता है, कि वो जो relationship होगा, दो entities की दिर्मियान, वो लाजमी नहीं है, ठीक है, वो लाजमी नहीं है, अगर वो relationship बनेगा, तो वो यहां पर पार्शल disjoint, partial disjoint, partial disjoint rule कहा है, कहा हमारे पास, तो यह relationship रहु लाजमी नहीं है अगर बनेगा तो वो किसी एक के साथ बनेगा और partial overlap रूल यह होगा कि relationship लाजमी नहीं है अगर बनेगा तो वो दोनों के साथ बन सकता है ठीक हो गया